अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर एडसेंस आपकी साइट्स को अप्रूवल नहीं देता और इन केस अप्रूवल मिल भी जाता है तो सीपीसी इतना लो होता है कि आपको अर्निंग्स नहीं होती। तो ये वीडियो आपके लिए है। आपने सिंपली गूगल के ऊपर जाना है और गूगल पे सर्च करना है ezoic. जैसे ही आप ezoic सर्च करेंगे तो आपके सामने ये ezoic की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये एक ऐसा अल्टरनेटिव है जो कि अगर आपकी ट्रैफिक टेन थाउजेंड से भी इवन कम की है तो फिर भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। याद रहे कि ये चीज़ पहले इस वेबसाइट के ऊपर नहीं थी, लेकिन इस वेबसाइट को अपडेट करके अब ज़्यादा यूज़र एक्सपीरियंस पे फोकस करके और ये चीज़ रखी गई है कि अगर आपकी वेबसाइट की ट्रैफिक इवन टेन के से भी कम है तो आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो सिंपली हम यहाँ पे एक्सेस नाउ पे क्लिक करेंगे और एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना होगा कि यहाँ पे हमें अपनी ईमेल रखनी होगी। हम यहाँ पे अपनी ईमेल को जो है वो टाइप कर देते हैं और उसके बाद हम यहाँ पे अपनी ईमेल को कंफर्म करेंगे और कंफर्म करने के बाद हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि यहाँ पे आपने अपने डोमेन का नेम यहाँ पे टाइप करना है और उसके बाद एग्री कर देना है। देखिए यहाँ पे तीन जो है वो ऑप्शंस मिलते हैं जिनमें से दो मैं यहाँ पे टिक करने वाला हूँ। जैसे ही हम इसको सबमिट करेंगे तो हमारी साइट जो है वो फर्दर देखिए ये हमें बता रहा है कि कंग्रेचुलेशन हमारी साइट जो है वो एडिट हो चुकी है। उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे कि दो ऑप्शंस मिलेंगे किस तरह हम इसको ऑटोमेट कर सकते हैं। ऑटोमेट ऑटोमेटिकली हम भी कर सकते हैं और मैन्युअली भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही हम फर्दर जाएंगे तो यहाँ पे अगर आप मुझे फॉलो करते जाएंगे स्टेप बाय स्टेप तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत ही आसान रहेंगी। तो सिंपली हमें यहाँ पे क्या करना है कि अपने नेम्स जो है वो यहाँ पे ऐड कर देना है और फिर दूसरा सेटअप जो है वो हमें यहाँ पे ओपन होता दिखाई देगा। ये देखिए यहाँ पे हमें जो सेकंड टाइप पे करना है वो ये है कि हमने नेम सर्वर्स जो हैं वो चेंज करने हैं। नेम सर्वर्स किस तरह चेंज करने हैं, देखिए चार नेम सर्वर्स जो आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं, ये चार नेम सर्वर्स हमने क्या करना है कि जो डोमेन हमारे पास है उस डोमेन के ऊपर हमें ये चार नेम सर्वर्स रखने हैं। जैसे ही अगर आप लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको बेसिकली यहाँ पे जो है वो कुछ आर्टिकल्स मिल जाएंगे जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर आपकी कोई भी होस्टिंग है तो आप अपनी होस्टिंग के थ्रू किस तरह जो है वो अपने डोमेन्स के जो नेम सर्वर्स हैं उनको यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो मेरा बेसिकली जो होस्टिंग परचेज़ की हुई है मैंने होस्टिंगर से की हुई है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि होस्टिंग होस्टिंगर के ऊपर सिंपली मैं यहाँ पे लॉगिन कर दूँगा और लॉगिन करने के बाद हम क्या करेंगे कि हम उस डोमेन को ओपन करेंगे कि जो डोमेन मैंने ezoic के ऊपर यहाँ पे ऐड किया है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि उसको हम मैनेज करेंगे उसका जो एच पैनल है, हर जो होस्टिंगर का जो पैनल है उसको एच पैनल कहते हैं। ठीक वैसे ही जो साइट है उसका अलग अलग अपना पैनल होता है। तो यहाँ पे सिंपली हमने क्या करना है कि इसको मैनेज के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद जैसे ही डोमेन जहाँ पे आपको दिखाई देगा वहाँ पे आपने आपके डोमेन को मैनेज करना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेम सर्वर्स का। तो ये देखें, ये चार नेम सर्वर्स हैं जो कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो हमें क्या करना है, हमें स्टेप बाय स्टेप इन चारों सर्वर्स को वहाँ से कॉपी करके और यहाँ पे जो कि आपकी साइट का नेम सर्वर है, यहाँ पे आपने इन चारों को सिंपली पेस्ट करना है और उसके बाद सेव कर देना है। और सेव करने के बाद हम इस चीज़ को क्लोज़ कर देंगे और हम अभी जाएंगे फर्दर सेटअप के पास। जैसे ही हम सेटअप ओपन करेंगे तो यहाँ पे हम लिखेंगे कंप्लीट। लेकिन देखें कि वेबसाइट जो है वो उसके नेम सर्वर जो है वो इतनी आसानी से मतलब कि इतनी जल्दी अपडेट नहीं होते, आपको थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसलिए आपने क्या करना है कि आपने जस्ट वेट करना है और नेक्स्ट स्टेप पे आना है। देखिए यहाँ पे अगर आपके पास एडसेंस अकाउंट ऑलरेडी अवेलेबल है तो यहाँ पे आपने येस पे जो है वो टिक लगाना है। अगर इनकेस आपके पास नहीं है तो यहाँ पे आपने नो पे टिक लगाना है। और ठीक वैसे ही जो एड मैनेजर अकाउंट है, अगर आपके पास एड मैनेजर अकाउंट अवेलेबल है तो आपने येस करना है, अगर नहीं है तो फिर आपने नो करना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे मैं जो अपना एडसेंस का अकाउंट है वो यहाँ पे लगाऊंगा और उसके बाद अगर आपके पास एड मैनेजर का अकाउंट है तो यहाँ पे आपको एक नेटवर्क कोड जो है वो मिलेगा, वो आपको यहाँ पे पुट करना होगा। उसको किस तरह आपने फाइंड करना है वो इस आर्टिकल से जो है वो आप इजीली देख सकते हैं। तो फर्दर मैं क्या करूँगा कि मैं इसको सेंड इनवाइट पे क्लिक करूँगा और जो थर्ड हमारे पास ऑप्शन आएगा वो होगा एड मैनेजर का। तो जैसे ही हमने यहाँ पे क्लिक किया है तो यहाँ पे बेसिकली जो गूगल एड मैनेजर है वो यहाँ पे ओपन हो गया है, जिसमें हम फर्दर जो अपनी सेटिंग्स हैं वो यहाँ पे हम करने वाले हैं। तो ये देखिए ये डोमेन जो है ये हमें यहाँ पे बता रहा है कि ये डोमेन अभी तक जो है वो अप्रूवल के लिए नहीं गया है। तो ये एक बेसिक जो है वो आपका लेआउट है इस वेबसाइट का। आपने क्या करना है कि ads dot T X T file पे जाना है और यहाँ पे आपको जो है वो दो से तीन ऑप्शंस मिलेंगे, जिनमें से हम जो है वो इजी ऑप्शन चूज़ करेंगे जो कि है Wordpress का। आपने सिंपली क्या करना है कि आपने ओपन करनी है अपनी वेबसाइट। अगर इनकेस आपकी वेबसाइट वर्ड के Wordpress के ऊपर है तो आपने क्या करना है कि आपने Wordpress को ओपन करना है और आपने प्लगइन्स के ऊपर जाना है और सिंपली यहाँ पे हम एक प्लगइन को इंस्टॉल करने वाले हैं। प्लगइन का नाम है Ezoic. Ezoic प्लगइन को जैसे ही हम इंस्टॉल करेंगे तो जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल करने के बाद हम क्या करेंगे कि हम इसको एक्टिवेट कर देंगे। जैसे ही हम एक्टिवेट करेंगे तो एक्टिवेट करने के बाद हम इस प्लगइन को मैनेज करेंगे और इसकी सेटिंग्स जो हैं वो करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे। Ezoic पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे लॉगिन के ऊपर तो आपका जो टैब है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा एक, जहाँ पे आपका जो एड मैनेजर का एम सी एम अकाउंट है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ही आ जाएगा। ठीक, उसके बाद हम थोड़ा सा जो है वो फर्दर इन चीज़ों को देख लेते हैं। जैसे ही आप जो है वो इसको वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो ईमेल आपने दी हुई है उसके ऊपर क्या होता है कि आपको एक ईमेल आती है। देखिए वेटिंग फॉर इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन आपकी जैसे ही आपकी जो आपके जो नेम सर्वर्स हैं वो जिस तरह अपडेट हो जाएंगे आपकी यहाँ पे हो जाएगी ऑटोमेटिकली। तो ये चीज़ जो है ये आपकी ads dot T X T manager की फ़ाइल है। देखें अगर आप उसको मैन्युअली करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, और इनकेस अगर आपकी वेबसाइट Wordpress के ऊपर नहीं है तो आपने ये मैन्युअली ही करना होता है। लेकिन यहाँ पे जो वेबसाइट है मेरी वो Wordpress की वेबसाइट है, जिसकी वजह से हमने यहाँ पे प्लगइन का यूज़ किया है। और प्लगइन का यूज़ करने के बाद जो एड्स का टी एक्स टी मैनेजर का एक प्रॉब्लम जो हमारे पास यहाँ पे आ रहा था उसको हम यहाँ से सेव कर देंगे। तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि ये बेसिक लेआउट है Ezoic का, जहाँ पे आपने जो है वो आपके एडसेंस के अकाउंट को भी लिंक करना होता है। ठीक, यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे जो मेरा एडसेंस का अकाउंट है उस एडसेंस के अकाउंट की लिंक भी यहाँ पे जो है प्रोवाइड करूँगा, उसकी मेल यहाँ पे मैं प्रोवाइड करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि ईमेल लिंक का जो है वो ऑप्शन है वहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो आप देख रहे हैं कि सक्सेस हमें बता रहा है। इसका मतलब ये है कि सिंपली हमारा अकाउंट यहाँ पे जो है वो क्रिएट हो गया है। लेकिन यहाँ तक आपने वेट नहीं करना, आपने कुछ ज़्यादा वेट जो है वो शायद आपको जो है वो करना पड़ जाए। वो इसलिए कि 24 hours to 48 hours का टाइम होता है जब तक आपके नेम सर्वर्स अपडेट होते हैं, और आपके नेम सर्वर्स के अपडेट होने के बाद जो आपका एड मैनेजर अकाउंट है वो एड मैनेजर अकाउंट क्रिएट होता है, और उसके बाद जो आपकी जो Ezoic का अकाउंट है वो Ezoic का अकाउंट, वो डोमेन जो आपने यहाँ पे ऐड किया है वो डोमेन आपका जाता है अप्रूवल के लिए। तो ऑब्वियसली अगर मैं टाइम पीरियड को हम कंपेयर करते हैं तो as compare to Google AdSense के जो Ezoic का टाइम पीरियड है वो बहुत ही कम है, क्योंकि एक वीक के अंदर भी आपकी जो एक वेबसाइट है वो यहाँ पे आपको मोनेटाइज होती हुई दिखाई देती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो Ezoic ads हैं वो इस बात के ऊपर काम करते हैं कि जहाँ पे गूगल एडसेंस आपका एक एड जो है वो एक डॉलर के ऊपर दिखाता है, तो वहीं जो Ezoic ad है वो उसी जगह पर अपना एड पाँच डॉलर या आठ डॉलर के अंदर दिखा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं कहीं भी इस प्रोसेस के अंदर तो काइंडली कमेंट बॉक्स में मुझे टीच करिएगा, मैं आपको हर वक्त रिप्लाई देने के लिए तैयार हूँ। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।